dictation 100 शब्द प्रति मिनट रहेगा, जिसका पीडीएफ फाइल हमने हमारे Telegram channel study with HP Swami पर डाल दिया है। डिक्टेशन स्टार्ट होगा पाँच सेकंड बाद। स्टार्ट। भारत और कनाडा के रिश्तों में तल्खी अब और बढ़ गई है। भारत ने कनाडा से अपने उच्चायुक्त और सभी राजनयिकों को वापस बुला लिया है और कनाडाई उच्चायुक्त और राजनयिकों को वापस जाने को कह दिया है। दरअसल हरदीप सिंह निज्जर हत्या मामले की जांच के संदर्भ में कनाडा ने कह दिया कि भारतीय उच्चायोग के राजनयिकों पर भी निगरानी रखी जाएगी, यानी राजनयिकों का प्रतिरोधक अधिकार समाप्त हो जाएगा। कनाडा ने यह फैसला इसलिए किया कि उसके अनुसार निज्जर की हत्या में भारतीय उच्चायोग के अधिकारी भी शामिल थे। कनाडा के इस फैसले की प्रतिक्रिया में भारत ने यह कहते हुए अपने राजनयिकों को वापस बुला लिया कि वहां उनकी सुरक्षा खतरे में है। भारत ने कनाडा के इस कदम को राजनीति से प्रेरित बताया है। इस तरह राजनयिकों का किसी देश से वापस बुलाया जाना या किसी देश के राजनयिकों का बाहर निकाला जाना बहुत गंभीर बात मानी जाती है। दरअसल दोनों देशों के रिश्तों में यह कड़वाहट तब बढ़ गई थी जब कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो ने प्रेस वार्ता करके बताया कि निज्जर की हत्या में भारत की खुफिया एजेंसियों का हाथ था। हालांकि विचित्र है कि भारत इस संबंध में लगातार उससे प्रमाण मांग रहा है, पर वह अब तक कोई सबूत पेश नहीं कर सका है। छिपी बात नहीं है कि कनाडा में रह रहे सिख अलगाववादी संगठनों के लोग वहां लगातार भारत विरोधी गतिविधियां चलाते रहे हैं। वहां अलग खालिस्तान की मांग को हवा देने का प्रयास होता रहा है।
भारत कई वर्ष से कनाडा सरकार से इन गतिविधियों पर रोक लगाने की अपील करता रहा है, मगर वह उसे अनसुना करता रहा है। वहां सक्रिय अलगाववादी ताकतें भारतीय वाणिज्य दूतावास के बाहर कई बार प्रदर्शन कर चुकी हैं। भारतीय उच्चायोग के बाहर लगे भारतीय झंडे का अपमान कर चुकी है। चौरासी के सिख विरोध दंगों की बरसी पर आपत्तिजनक झांकियां निकाल चुकी हैं, मगर भारत के बार बार कहने के बावजूद कनाडा सरकार ने उनके खिलाफ कोई कड़ा कदम नहीं उठाया। निज्जर के बारे में छिपी बात नहीं है कि वह भारत की तरफ से घोषित आतंकी था। इंटरपोल ने भी उसे वांछित घोषित कर रखा था। कनाडा के एक गुरुद्वारे के बाहर रहस्यमय ढंग से उसकी हत्या हो गई थी। विचित्र है कि उसका आरोप कनाडा सरकार, भारतीय खुफिया एजेंसियों और उच्चायोग के अधिकारियों पर लगा रखी है। अब कनाडा पुलिस ने कहा है कि इसमें लॉरेंस बिश्नोई गुट का हाथ भी हो सकता है। निज्जर हत्या मामले में कनाडा के निराधार आरोप से दुनिया भर में भारत की छवि खराब हो रही है। कनाडा सचमुच अपने नागरिकों की सुरक्षा को लेकर प्रतिबद्ध है तो कायदे से उसे निज्जर मामले की तथ्यात्मक जांच करानी चाहिए थी, फिर कोई बयान देता, मगर हकीकत यही है कि जस्टिन ट्रूडो अपनी घटती लोकप्रियता, बढ़ती महंगाई और लोगों में अपनी सरकार के प्रति नाराजगी से ध्यान भटकाने और सिख समुदाय का समर्थन हासिल करने के इरादे से निज्जर मामले को तूल दे रहे हैं। अगले वर्ष वहां चुनाव होने हैं। इस मामले को बेवजह उछाल कर ट्रूडो को शायद ही कोई उल्लेखनीय लाभ मिल सके, पर उन्होंने भारत के साथ अपने संबंधों में खटास पैदा कर कई परेशानियां जरूर खड़ी कर दी हैं।
आतंकवाद और अलगाववाद से लड़ रही दुनिया के सामने यह कोई अच्छा उदाहरण नहीं बनेगा। समाप्त। दोस्तों, रोजाना ऐसे ही एडवांस डिक्टेशन के लिए इस चैनल को आप अभी सब्सक्राइब कीजिए।